देरे स्टुडेंट, एमेवियन की आनलाइन क्लास में, मैं हूं संकर सर और आज आप अध्यन करेंगे क्लास 8 संस्क्रित व्याकरन के अंतरगत सब्दूरूप का, सब्दूरूप की आपको मैं एक बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसके मांदम से आप बहुत सारे और याद भी कर सकते, देखे, सब्दूरूप जब भी आप लिखना प्रादम करें, आपके भूग में निर्धारित बहुत सारे सब्दूरूप दिये गए हैं, लेकिन इनको आपको ध्यान लखना है, पहले आपको विभक्ति लिखना पड़ेगा, जैसे आपने विभक्ति दूतिया, तृतिया, चतुर्थी, पंचिवी, सश्टी, सब्दूरूप जब भी आपको ध्यान पड़ेगा, पहले प्रत्मा में अह, दूतिया में में हलंत रहेगा, तृतिया में एन रहेगा, चतुर्थी में आए, पंचिमी में आथ, सश्टी में, अस, सब्दूमी में ए, और संबोधन, प्रत्मा एक बचन का रूप जो होता है, वो संबोधन में लिख दिया जाता है, चाहे दूई बचन का संबोधन हो, चाहे बहु बचन का संबोधन हो, सम में प्रत्मा का जो और बहुबचन बनाने में कठिन लगता है दुईविचन के लिए कोई भी कठिनता नहीं होती क्योंकि दुईविचन में आपके भी आप देखेंगे कि दो चीजों का जैसे यहां पर आओ है और आओ है जो सब्द होगा वो यह दोनों प्रत्मा और दुतिया दोनों में आओ ह हैं कि प्रत्मा का रोप यहां लिख दिया जाता है और बात करते हैं बहुबचन की थे प्रत्मा में आ होगा दुतिया में आन होगा तृतिया में आये भी होता है और भे भी होता है तो यहां आपको ध्यान रखना पड़ेगा तृतिया में आये भी होता है और भे भी होता है तृतिया और पंचिमी दोनों में भ्या भ्या होता है शष्ठी में नाम राम शाम इन त संबोधन में मैंने आपको बताया है प्रत्मा विभक्त का जो भी रूप होगा वही संबोधन में लिख दिया जाता है देखे जैसे माली ये आप प्रारम करते हैं देवताओं की बात करते हैं तो देव को देव से ही हम प्रारम करते हैं जैसे आपका रूप है माली ये आपका सब्द रूप आपको लिखना है देव का सब्द रूप आपको लिखना है ठीक है देव का जब सब्द रूप आप लिखेंगे तो यहां भी देखे आपने सीधा यहां लिखा देव ठीक है विशर्ग लगा है तो लगा ही देगा यहां आप लिखे देव और म में हलंत लगा ह तो यह वही लिखा रहेगा यहां आप लिखते हैं एन है तो देव वह में एक ही मात्रा हो जाएगी वह में किसी मात्रा हो जाएगी एक ही मात्रा हो जाएगी तो हो जाएगा देवेन ठीक है इस वकार्शी आपको हो गया चवथा आपका है चतुर्थी है आए तो देव में आ उसमें आत लगेगा, तो यहां क्या हो जाएगा, देवात हो जाएगा, ठीक है, सब्द है आपका देव, उसमें आत हो गया, देवात हो गया, अस है, तो देवस से हो जाएगा, केवल आप उसमें लिखते जाएगे, आपको अपने आप ही यह समझा जाएगा, देवस से हो गय और सब्तिमी में ए हो गया, तो देव में ए की मात्रा लगाएंगे, हो जाएगा देवे, क्या हो जाएगा, देवे, ठीक है, यह आपका सब्तिमी हो गया, और सम्मोधन में मैंने आपको बताया था, प्रत्मा विभक्ति का, जो एक बचन, दुई बचन, बवबचन, जैसे एक बचन में चलना है, तो प्रत्मा विभक्ति का, यह रूप हो जाएगा, तो यहां क्या है, देवा है, तो यहां हो जाएगा, देव हो जाएगा, ठीक है, सम्मोधन में हे लगता है, और यहां सम्मोधन का, चिन लगता है, तो इसे लगा कर आप इस पंक्ति को बना देग ठीक है यहां भी सेम होई होगा देवो हो जाएगा आवकी मात्रा लगी होई है देवो ठीक है यहां आप भ्याब तो यहां वह में आप की मात्रा लगी वा हो गया और देव पहले ही है तो देवा भ्याब सेम यहां वही चीज हो जाएगा देवा भ्याम यहां भी हो जाएगा ठीक है यहाँ भी वही चीज हो जाएगा देवाभ्याम हो जाएगा मैंने आपको बताया था कि दुई बिचन का रूप बहुत अधिक कठिन नहीं होता और यहाँ पर यो है तो यहाँ पर हो जाएगा देव में यो हो लग जाएगा देव यो हो जाएगा और यहाँ पर भी य वि भक्ति यह रूप लगे ना पढ़ेगा तो है देव ओग तो इस प्रिकार से आपका दो बेचाद का रूप भी तयार हो गाँ अब बात करते हैं बहुन ब्चान में तो देखिए यहाँ आ है तो सब आपका है देव का रूप चला है तो यहाँ हो जाएका देवाँ ठीक है यहाँ आन है तो यहाँ हो जाएगा देवान हो जाएगा ठीक यहाँ आई है तो यहाँ जब आप लिखेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा यहाँ हो जाएगा देवाई देवई पर चलता है जब रूप हो जैसा होगा वैसा लिखा जाएगा तो देवई हो गया यहां क्या हो जाएगा और चतुर्थी बिवत में यहां क्या हो जाएगा यहां भ्या है तो हो जाएगा देवई भ्या क्या हो जाएगा देवई भ्या यहां भी वही चीज हो जाएग पंचिमी में भी बहुपचन में देवेभ्यर और सश्टी में मैंने भी आपको बताया था नाम राम साम तो यहां क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा देवा नाम हो जाएगा क्या हो जाएगा देवा नाम ठीक है यहाँ देवा नाम हो गया ठीक अब उसके बाद सब्तिमी में क्या होगा एस होगा तो सब्तिमी में आप लिख देंगे देवेशू देवेश हो गया और संबोधन में आपको मैंने बताया है प्रत्मा में क्या होगा देवा है तो हे देवा हो जाएगा ठीक है हे देवा और संबोधन का चिन आप लगा देंगे इस प्रकार से आप आसानी से किसे भी सब्दुरूप को आप इस ट्रिक के साथ आप ध्यान कर सकते हैं उसको लिख सकते हैं अब देखे ये तो हुआ लिखने का तरीका आप बात करते हैं याद करने का तरीका ज्यादा तर बच्चे क्या करते हैं बिभक्त में चलते हैं प् इसमनार कर सकते हैं जैसे आप जब भी विभक्त में पढ़िए प्रत्मा दुदिया तृतिया चतुर्थी पंचमी शष्ठी शप्तमी संबोधन एक वचन में पहले पढ़ लिए उसके बाद दुवचन में पढ़ लिए फिर बहुचन में पढ़ लिए जैसे एक वचन का रू करते हैं दो बचन में भी आप पढ़िए देवो देवो देवा भ्याम देवा भ्याम देवा भ्याम देवयो देवे ओह देवो यहां भी आप पढ़ सकते हैं और बहुचन में रूप जब पढ़ेंगे देवा देवान देवा इह देवा देवा नाम देवे से देवा देव इस प्रकार से आप आसानी से इन सभी रूपों का अध्यान कर सकते हैं आपको लिखने में भी आसानी होगी आपको पढ़ने और इसमर्ण याद करने में भी आसानी होगी तो देखे ये तो हो गया आपका सब्द रूप अब इसी अधार पर अगर आप सब्द रूप बनाते हैं तो सब्द रूप में जैसे राम का रूप है राम का सब्द रूप है राम का सब्द रूप इसी रंग से आप लिख सकते हैं जैसे बालक का है बालक का सब रूप बालक का सब रूप भी आप इसी डंग से लिख सकते हैं जैसे चात्र है चात्र का सब रूप भी इसी तरीके साब लिख सकते हैं जैसे सिस्स्य है सिस्स्य का भी आप इसी तरीके से लिख सकते हैं जैसे सूर है सूरी का भी इसी तरीके से आप सब दुरूप लिख सकते हैं तो बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही थैंक्यू सो मार